हेलो प्रेंट्स आज हम बहुत ही प्यारा सा बैक बनाएंगे इसके लिए मैंने कॉटन का कप्रा लिया है कप्रे की लंबाई 27 इंच है और इसकी चौड़ाई 16 इंच है 16 इंच इसकी चौड़ाई है इसे हम कुल्ट करेंगे इस बैक में मैं बोरी का यूज कर रही हूं चाव यह बोरी के ऊपर मश्रीन आसानी से चल जाती है 16 नंबर की सुई मैंने यूज की है तो देखिए इस तरह का डिजाइन मैंने बना लिया है अब इसको हम बीच से फोल्ड करेंगे लंबाई में जो 27 इंच वाली साइड है उसी में बीच से हमें फोल्ड करना है इस तरह सिफ अब जो फोल्ड वाली साइड है वहां हम एक बॉक्स बनाएंगे टूबाई टू का दो इंच इसकी लंबाई लेंगे और दो इंच इसकी चोड़ाई लेंगे दोनों की नारों पर हमें एक एक बॉक्स बना लेना है और इसकी कटिंग कर लेना है कपरे की कटिंग हो गही है यह अब बैक के लिए 20 इंच लंबा कपड़ा लिया है उपर से पहले फोल्ड करेंगे थोल्ड करके इसकी सिलाइप कर लेंगे इस थरहrah से पहले उपर से थोरा सा फोल्ड कर ले Dual उसके बाद दोनों साइड से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और किनारी किनारी सिलाई लगा लेंगे अब इसे हम बैग में लगाएंगे यहां से मैं 4 इंच पर निशान लगा रही हूँ किनारे से 4 इंच पर निशान लगाएंगे दूसरे साइड से भी 4 इंच पर निशान लगाएंगे और इसको हम 2 या 1,5 इंच तक डाउन करेंगे अब यहीं पर हमें स्ट्रेप को रखना है और अच्छी तरह से सिलाई लगा लेनी है इसको रखकर 4-5 बार अच्छी तरह से सिलाई लगा लेंगे तो यह देखिए स्ट्रेप मैंने लगा लिया है यहाँ पर मैंने एक बटन लगाया है एक पुराना स्वेटर का मैंने बटन लिया है और मैचिंग कप्रा लेते हुए इस तरह से रखकर इसको सिलाई लगा लेंगे बटन अंदर रहेगा कप्रा उपर रखे चारो साइड से उसको सिलाई लगा कर बटन लगा लेंगे अब दोनों साइड हमें सिलाई कर लेनी है इसी नाप का मैंने एक कप्रा लिया है लाइनिंग के लिए चौराई इसकी 16 इंच है और लंबाई 16 इंच है इसे भी इस तरह से फोल्ड करके मैंने कॉर्णर की कटिंग कर ली है अब इसके दोनों साइड की सिलाई लगा लेंगे जो वाक्स हमने बनाया था उसके दोनों साइड को मिलाते हुए इस तरह से सिलाई लगाएंगे और इस लाइनिंग की भी हमें उसी तरीके से इस तरह से सिलाई लगार कर इसका भी हमें बेस बना लेना है अब बैक को मिलाने सीधा कर लिया है लाइनिंग को उल्टाई रहने दिया है अब लाइनिंग के अंदर बैक को डालेंगे स्ट्रैप को अंदर करेंगे लाइनिंग की सीधी साइड और बैक की सीधी साइड अंदर आमने सामने है अब पूरी गुलाई में हमें सिलाई लगा लेना है इस तरह से किनारी किनारी सिलाई लगा लेंगे उसके बाद साइड से थोड़ी से सिलाई मैंने खोल ली है इसमें से बैक को हम निकालेंगे और जहां से हमने सिलाई खोली थी वहाँ पर स्टीश करेंगे लाइनिंग को अंदर की तरफ करेंगे अब इसके उपर किनारे किनारे हमें सिलाई लगा लेनी है बहुत यासान तरीका सिलाई को बनाने का और ठीकि मैंने किनारे किनारे सिलाई लगा ली है अब हम मैं क्या करना है देखि जहां तक हमने ये बेस बनाया है वहाँ से बिल्कुल सीधा लेते हुए यहाँ पर हमें हलकी सी सिलाई चलानी है एक पैर की सिलाई लगा सकते हैं उससे भी कम बिल्कुल जितना कम हो सके आपको सिलाई लगानी है दूसरे साइड भी इसी तरह से हम सिलाई करेंगे तो साइड बैक के साइड बन जाएंगे आप इसमें हम वैलकुल लगाएंगे वैलकुल के जगा बटन भी लगा सकते हैं तो देखे साइड बन गया है अब यहां पर हम वैलकुल लखेंगे और वैलकुल का दूसरा साइड उसके बिल्कुल ठीक सामने रखकर इसके उपर में सिलाई लगा लेनी है तो यह देखे वैलकुल भी लग गया है आप चाहे तो साइड में आपर छोटे वाले तीच बटन लगा सकते हैं इस तरह से तो यह था आज का वीडियो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद है झाल